ये मूवी है एक ऐसे लड़के की जो अपनी टीचर के प्यार में पागल हो जाता है और उसके साथ इंटीमेट होना चाता है और वो भी एक बार नहीं हर रोल पर कोलिज की सबसे खुबसरत लड़की आती है जिसका नाम बोनी है और वो बोवी से बाते करने लगती है और बोवी बोनी को बहुत पसंद करता है पर वो उसे बोल नहीं बाता क्योंकि बोनी का ओल्डर डी बोईफरेंड होता है और उसका बोईफरेंड उसी समय महाँ पर पक जाता है मतलब की आ जाता है और बोनी को अपने साथ अपनी बड़ी सी कार में बढ़ा कर ले जाता है पर उसी राद बोबी भी काफी जादा एंजुए करता है पर किसी लड़की के साथ नहीं बल्कि अपने दोस्तों के साथ ही अगले सीन में दिखाया जाता है कि बोबी स सुन्दर सी कनया उसे मिलने के लिए और वोबी दो से मिलने के लिए सिमिम कुल से बाहर निकलता है कि उसका नम टैरी और वो उसकी टीचर है अब टैरी बोबी के फादर महान पर कहते हैं कि अगर बोबी के 85% से जादा नमबर आए तो वो उसे 10,000 डॉलर एक्ष्ट्रा देंगे बोबी बोनस के तोर पर और यह सुनकर टैरी बहुत जादा खुश्च हो जाती है तो अब टैरी बोबी को ट्यूशन देना स्टार्ट करती है पर बोबी को फ्रेंच लेंगेंज में को कार में इंटिमेट हो रहा है लेकिन तब ही वहाँ पर उस वेटर्स का बॉइफ्रेंड आ जाता है और वो कार से बाहर निकल कर भाग जाती है और बोबी भी डर के मारे बिना कपड़ों के ही कार से बाहर निकल जाता है दरसल उस वेटर्स का बॉइफ्रेंड गुंडा होता और बोबी उसे चिप चिप कर देखता रहता है और उसके दिल में टैरी को लेकर कुछ-कुछ होने लगता है अगली सुबर टैरी बोबी को ट्यूशन दे रही होती है तब बोबी को एक कोशन पेपर देकर और उसे सौल्व करने कर बोल कर अंदर ड्रिंक लेने के लिए चले पर बोबी कोशन पेपर सौल्व करने की जगार वो टैरी के साथ इंटिमेट होने का इमेजिन कर रहा होता है और तभी महाँ पर टैरी आ जाती है और बोबी के इस प्यारे से सपने को तोड़ देती है और उसे थोते हुए देकर बोलती है कि चलो हम थोड़ी देर के लिए ब्रेक ले लेते हैं और वो दोनों स्विंग पुल के पास जाकर बैठ जाते हैं और तभी बोबी टैरी से पूछता है कि क्या आपका बॉइफरेंड है पर टैरी बोलती है कि परसनल सवाल ना करो पर बोबी बार बार यही सवाल करता है जिस वज़े से टैरी उसे बताई द करने के लिए एक कैफी में जाते हैं और वहां पर बॉइफरेंड आ जाता है और उसे देखकर ठैरी का मूड औफ हो जाता है इसलिए वो वहां से चली जाती है अब उसी राधे से टैरी स्विंट्य में आ रही होती है वो भी बिलाक पड़ों के मतलब कि उसमें सुट भी न कर कर नहीं जा रहा होता है तब ही वह बाहर देखता है कि टैरी अपने बॉइफरेंट के साथ कार में बैठे हुए हाँ सब्धाब बाते कर रही है जब वहाँ देखते हैं कि उसका बॉइफरेंट के साथ जब लगा हुआ है और ये सब टैरी देख लेती है और अपने बॉइफरेंट के साथ जगड़ा करकर वहां से चले जाती है और जब टैरी बॉबी को उदास देखता है तो वो पूछता है कि क्या हुआ तब टैरी उसे सारी बाते बताती है और ये सब बाते सुनकर बोबी अंदर यंदर बहुत जादा खुश हो जाता है और वहाँ से चला जाता है टैरी अब नाने के लिए अपने साड़े कपड़े उतारकर स्विमिंग पूल में नाने चली जाती है और बोबी भी वहाँ पर आकर बैठ जाता है पर टैरी उसे सिमिंग कूल में कीच लेती है और बोग दोनों एक दूसरे को किस करते हैं और फिर रूम में जाकर इंटीमेट होते हैं पर यहां पर एक बहुत बड़ा ट्विस्ट है दरसल बोबी के डैडी भी टैरी को बहुत पसंद करते हैं और उसके साथ इंटीमेट होना चाते हैं और इसलिए बोबी के डैडी टैरी को अपने रूम में बलाते हैं और उसे कहते हैं कि मैं तुम्हें बहुत पसंद करता हूँ और तुम्हारे साथ इंटीमेट होना चाता हूँ पर टैरी को यह सब सुन के अच्छा नहीं लगता और वो गुसरा होकर वहाँ से अपने घौर पर चली जाती है अब अगले दिन बोबी टैरी के घर पर होजाता है तब टैरी बोबी को बोलते है जो भी हमारे बीच है उसे सीरिस ना लेना और बोबी ये सुनकर कहता है कि जो कुछ भी हमारे बीच है वो सब कैस जो रहे बस ये सुनकर टैरी के चाहरे पर समाई ला जाती है और उसे अपने घर के अंदर ले जाती है और उसके साथ ताबर तोड़ा वाला इंटिमेट होती है अब अगली सुबह दिखाया जाता है कि ये दोनों एक दूसरे के साथ बहुत खुश है क्योंकि बोबी टैरी से प्यार करने लगा है और टैरी के मन में भी बोबी के लिए कुछ हो रहा है अब आगे दिखाया जाता है कि बोबी के डैडी बोबी और टैरी को किस करते हैं और नेक्ट डे बोबी को अपने पास बुला कर बोलते हैं कि तुम्हें जो ये स्पैसल ट्रीटमेंट मिल रहा है इसके लिए मैं तुम्हारी फ्रेंड टीचर को 10 याड डॉलर पे कर रहा हूं अब ही सुनकर बोबी को बहुत बुरा लगता है और अपने डैडी के साथ जगड़ा करकर महां से चला जाता है और सीधा टैरी के पास पोग जाता है और टैरी से कहता है कि तुमने मेरा इस्तमाल क्या वोबी सिर्फ 10 याड डॉलर के लिए ये सुनकर टैरी को बहुत गुस को तकमा-देती है और वो भी गुस्ते म感じ चला तो तोटा हुआ दिल लेकर सीधा अपनी दोस्ट बोनी के घर और उसके अगेते है और वहां से चब्र Spiel करते हैं और वहां से चली आती है और यह सबसे बोबी बहुत खुश होता है और अब यह मोवी नहीं पर खतम हो जाती है आपको यह मोवी कैसे लगी हमें कमेंड बॉक्स में जरूर बरता हैं और ऐसे इंटरस्टिंग वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर